प्लस serious किवा सिवर प्लस एक ऐसा हमारा तरहलपदाथ है जिसके अंदर सिल्वर स्प्लब का मतलब होता है चांदि सुद्द चांद यका एक तरहल होट है जो सुद्द चांद यको हमारे शरील मेंreibtर लिक्ड फॉप में पहुचाने का एक बेस्ट तरीका है जिसका नाम है सिल्वर प्लस तो सिल्वर प्लस इवा का एक खास उत्पाद है जो कि चांडी के सुद्ध तरण को हमारे शरीब में पहुचाने का काम करता है और अगर मैं आप लोगों से बात करूं दियर प्रेंट्स हमारे शरीब जांडी के बुरुआने में आगले नामिक्फेस्ट तो पुराने समय के जो लोग हैं वो चानी के बरतन में भूजण किया करते थे बहुत सारे लोग जो है वो चांदी के बरतन में भूजन किया करते तो ऐसा माना जाता है कि चांदी के बरतन में भूजन करने से हमारे शरीव में बहुत सारे वैक्टिरिया वाइरस के प्रुभाव से हम हमारे शरीव की क्या कर सकते हैं रक्षा कर सकते हैं तो तो सुद्द चान्दी का तरल बदार्त इसके अंदर मौझूद है यह प्रड़ेक्ट जो है वह एक तेजी से अवसोशित होने वाला पॉम्मुला यानि कि जब हम इस प्रड़ेक्ट को लेते हैं तो यह हमारे शरीम में तेजी शे अवसोशित होता है यानि इसका जो असर है वो हमारे शरीर पे पुरंत जल्दी देखने को मिलता है एक सुपर्ज चार्ज्ट इम्मुन बूस्टर है यानि कि यह हमारी बॉड़ी के इन्यून सिस्टम को बहुत जल्दी से मजबूत बनाता है यानि कि एकदम काम करता है और हमारे शरीर की प्रतिरक्षा पढ़ाली है हमारे शरीर को बहतर कोफ़ देने का काम करता है इसके किसी प्रकार की एलर्जी नहीं की स्वास का को देखने को नहीं आगे अगर अगर हम लोग बढ़ते हैं इसके बारे में मैं आपको बता हूँ कीवा सुलबर सुलबर प्लस हो है इसके अंदर नैनो इसके रचान्दी के कड़ों का एक हाइड्रोडिक घुर मौझूद है जो की हंडेट परसेंट नैचुरल है हंडेट परसेंट प्राकतिक है कोई भी इस इसके अंदर अर्टीफीचल कोई भी चीज एड्ड नहीं करेंगे है हंडेट परसेंट थर्टी पीपीम सुद्चान्दी इसके अंदर मौझूद है थर्टी पीपीम का मतलब हो गया अगर हम लोग 100 ml की बात करें तो इसके अंदर 30 ग्राम सुद्चान्दी हमें देखने को 30 परसेंट या नहीं 30 पीपीम हमें शुद्चान्दी देखने को मिलती है और इसको एक खास तकनीकी से हम लोगों की बीच बना करके लाया गया है कीवा सिल्वर प्लस के अंदर ये तमाम तरीके की जो सिल्वर तकनीके के और उपाद है उससे ये बहतर माना गया है इसके अ और देखने को हमें मिलती है और अगर इसका हम लोग शेवन करते हैं तो ये हमारे शरीव के अंदर मौझूत कई तरीके के वाईरस को प्रमावी डंग शेक लाक्ता है और उनको भढ़ने से हमारे शरीरे का प्रतिवर तक शम्ता कुमाजूत करने का काम करता है देखिए सिल जो परजीवी है उनके जो ऑकसीजन लेने की छम्ता है उनके जो ऑकसीजन को ग्रहेंट करने की मातरा है चम्ता है यान्न की ऑकसीजन का व्यार्निक्टा जो आत्मशाथ है उसको यह रोकने का काम करता है लिए अग ayr Sn ate систем किसी भी तरीके के जो सुक्षम जीन हैं चाहे वो बैक्टीरिया हो वाइरस हो कवक हो उन्हें सास लेने में मदद करने के लिए जो विस्स्ट एंजाइमों की आवश्रक्ता होती है तो ये एक उत्प्रेरक की रूप में काम करता है जो एंजाइम उनको सास लेने में मदद करत से मुक्त हो जाता है हमारे शरीफ को उठाना नहीं पड़ता है अगर मैं बात करूँ इसके क्या-क्या लाव हमें मिल सकते हैं तो मैं आपको बताना चाहूंगा इसके उपर एक्चलि यह जो हमारा पूड़क्ट है यह कलिनिकल ट्राइसप्रडक्ट पर हो चुके है एक सुपरपाइन इमिन्यो बूस्टर यह प्रड़क है एंटि बैक्टिरियल भी है एंटि फंगल भी है एंटि वाइरल भी है अंटि इंफ्लेमेट्री चैह फंगस का प्रॉब्लम हो, चैह वाइरस का प्रॉबलम हो, हर तरीके की चीजों पे इसका असर जो है, वो हमें वहतरीन देखने को मिलता है, इसके लावा वाइड फ्लू हो, हेच पन एन्वाइन वाइरस हो, इन सभी के खिलाब इन सभी के एस बहतर रिजल्ट और वहतर वो करता है चाहें ये fungus infection हो fungus infection से भी लड़ने में उनकी जो कोशेकाएं होती है उनकी जो कोशेकाओं के बीच एक डीवार बना करके जो जोडने का वो काम करते हैं उस डीवार को खत्म करने का ये काम करता है और सबसे important चीज पंगस को हमला करके फंगस को खत्म करने में इसको कुछ ही सेकेंड में अपना असर जो है वो दिखाने लग जाता है किसी भी फंगस की उपर अगर हम लोग बात करें वाइरस के इंपेक्शन के लिए तो मैंने आपको स्टाइटिंग में बता दिया है कि यह एंजाइन जो उस शंख्या को बीए कम करता है और उन कोशिकाओं को समात करने का काम करता है जोशिकाओं का जो छोटे-छोटे क्रमी दिखनकरण करते हैं ऐसे पर जीवी के जुग myok करने के बाद जो अंडे देने की जो उनगी शमता है उसको उस पर येżej कंट्रोल करता है और जो अंडे देग्वी दिये हैं उनको ये आगे बढ़ने दिता है इससे क्या होता है उनका जो जीवन चक्र है वो प्रभावी होता है और किसी बी तरीके की परजीवी से हमारे को बचाने का काम करता है यानि कि चाहें वैर्वेत की फॉर्मूला है यानि कि जो पुराने लोग चांदी की बर्तनों में खाना खाया करते थे बहुत सारे लोग अपने घर के पानी की बर्तन में चांदी का सिक्क्राइब करते हैं पिछले कई सो साल, कई सेक्रों साल पुराना इसका हमें कई जगे पे अध्यें जो है वो देखने को मिलेगा। स्वासलाव देखने को मिलते हैं। तो चांदी का स्वासलाव यह है कि यह हमें वैक्टेरिया, वाइरस और हमनस के पुभाव से हमारे शरीख को पचाने में बहुत जादा मदब करती है। इस तर का सिल्वर मौझूद है, रोगाणू रोधी गुणों के लिए जाना जाता है वैक्टीरा वाइरस वंगल की इंफेक्शन से आपको बचायेगा 30 PPM चांदी इसके अंदर मौझूद है और चांदी के अन्य पदार्टों की पुल्ला में ये जादा सुद्ध है, जादा महतर है और जादा प्रभावी है हमारा प्रएक्ट है जो आप लोग के बीच है, मैंने आपको स्ट्राटी में बताया कि अगर हम लोग इसकी बात करें, इसकी हिस्ट्री के अगर बात करें तो 2700 से अधिक बरसों से इस चांदी के अलग-अलग धातों के प्रभाव को हमें मिलता है, आदूनिक समय में भी इसके भोजन के समय या पेपतार्तों के अंदर, कई ग्रंतों के अंदर, कई धात्मिक क्रियाओं के अंदर, पीतल और चांदी का अलग-अलग उप्योग हमें देखने को मिलता है, तो अगर प्राचीन भारती चिकत्सा की हम लोग बात करें शुषुत शहिता की बात करें तो उसमें भी संक्रमन को लोगने के लिए सरजीकल प्रिक्रियाओं में जो भात्मिक उप्योग है, उसमें भी सिल्वर की चीजों को बढ़ावा देने का उसके बारे में बाकाइदा शुषुत शहिता जो प्राचीन गरंत है, उसके अंदर के बारे में बगवाने आइस के बारे में बारे में बहुत जगे पर आपको देखने को जब आपधेंद करेंगे बहुत jeweले सकते लेकिन कीवा का ये जो प्रएक्ट है ये हम सभी के लिए आसानी से सुद्ध रूप से 30 PPM जो चानी का तरल पदाता है ये हमें उखलब्त करवा देता है और ये जो प्रएक्ट है हलाल, कौशर, WHEGLT certified प्रएक्ट है और किसी तरीके का कोई भी side effect इसको हमें देखने को नहीं gluten free product है और clinical trials भी इस प्रएक्ट पे हो चुके हैं लेकिन dear friends इस प्रएक की खाशिय इस प्रएक को मैं आप लोगों को क्यों बता रहा हूँ और इस प्रएक के बारे में हम लोगों को क्यों जानना चाहिए या इस प्छले डिएर से 2 सालों में जिन जिन लोगों ने इसको इस हिप चमश दिन में तीन बार इसका शेवन कर सकते हैं और उसके बाद साथमे दिन के बाद आधा-धा चमश लेने के बाद इसको हम लोगों कर्णापी को ले सकते हैं और इसका कोई भी side effect नहीं है कोई भूचे सब कितने दिन लेना चाहिए तो आप continue ले सकते हैं इसको कोई दिक्कत नहीं है आप एक से साथ दिन तक एक चमच और उसके बाद आदा चमच दिन में तीन बरापिश्का शेवन कर सकते हैं